तक के क्लासेस में हमने देखा कि हमने कन्वर्जन मेथड्स क्या होते हैं, कंपैरिजन मेथड्स क्या होते हैं, सर्चिंग मेथड्स क्या होते हैं। इस क्लास में हम देखेंगे रिप्लेसमेंट मेथड्स के बारे में। रिप्लेसमेंट मेथड्स में इन जनरल वो सारे के सारे मेथड्स होंगे जो कि एक पर्टिकुलर सब स्ट्रिंग को उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग में से, जो आपका मेन स्ट्रिंग है, उसमें से रिप्लेस करने के काम में आएँगे। तो हम देखते हैं मेथड्स को और डिस्कस करते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे रिप्लेस मेथड को। ठीक है, जो रिप्लेस मेथड होता है वो करता क्या है? तो जो रिप्लेस मेथड का सिंटैक्स है वो आपका स्ट्रिंग डॉट रिप्लेस, तीन आर्गुमेंट्स होते हैं आपके या तीन पैरामीटर से लेता है, ओल्ड, न्यू और काउंट। जो ओल्ड है वो बताता है स्ट्रिंग को, या कहना चाहिए सब स्ट्रिंग को, जिसको आपको रिप्लेस करना है। जैसे कि मान लो आशुतोष, अब इसमें से आपको क्या करना है, एसएच को रिप्लेस करना है, इस एसएच को हटाना है, तो ये आपका ओल्ड हो गया। ठीक है, अब मैंने बोला न्यू सब स्ट्रिंग, ये क्या करेगा, अब मैंने मान लो लिख दिया यहाँ पी क्यू, ठीक है, न्यू की जगह मैंने पी क्यू लिख दिया, तो एस एच की जगह रिप्लेस क्या होना चाहिए, पी क्यू। तो new sub string which is replace the old sub string, और ओल्ड सब सब स्ट्रिंग का मतलब क्या है, जिसको आप रिप्लेस करना चाहते हो। न्यू के अंदर क्या होगा, जिससे आप रिप्लेस करना चाहते हो। फिर काउंट की बात करते हैं, काउंट ऑप्शनल है, अगर आप नहीं देते हो तो, अगर मान लो मैं एस एच की बात करता, एस एच जहाँ जहाँ होता, जैसे यहाँ भी है देखो एस एच, जितनी जगह भी एस एच होता वहाँ क्या हो जाता, रिप्लेस पी क्यू हो जाता। ठीक है, लेकिन अगर मैंने बोल दिया काउंट वन, अगर मैंने काउंट की जगह दे दिया वन, तो केवल एक एस एच रिप्लेस होगा, दूसरा वाला रिप्लेस नहीं होगा। ठीक है, तो काउंट ऑप्शनल है, अगर आप देते हो तो उतने काउंट में रिप्लेसमेंट होगा, मतलब उतने ऑकरेंसेस के लिए आपका रिप्लेसमेंट हो जाएगा। ठीक है, और अगर काउंट स्पेसिफाइड नहीं है तो जितने ऑकरेंसेस होंगे पूरे के पूरे स्ट्रिंग में जितने ऑकरेंसेस वो मिलेंगे उस पर्टिकुलर ओल्ड सब स्ट्रिंग के, उसके जगह सारे के सारे जगह न्यू सब स्ट्रिंग रिप्लेस हो जाएगा। ठीक है, अगर ओल्ड सब स्ट्रिंग नहीं मिला तो आपका एज इट इज पुराना का पुराना जो भी स्ट्रिंग होगा वो आपका प्रिंट हो जाएगा ना मिलने के केस में। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे पहला एग्जाम्पल आपका दिया हुआ है, टेक्स्ट इक्वल टू, अगर आप देखो तो टेक्स्ट में लिखा हुआ है ब्लू ब्लू ब्लू, ठीक है। अब आपने बोला एक नया वेरिएबल या न्यू टेक्स्ट, आपने बोला टेक्स्ट डॉट रिप्लेस, और आपने बोला यूई के जगह एसी के कर दो। काउंट आपने नहीं दिया है तो जितने भी यूई मिलेंगे उसके जगह एसी के हो जाएगा। देखो ये पहला ऑकरेंस यूई, दूसरा ऑकरेंस यूई और तीसरा ऑकरेंस यूई, उनके जगह क्या हो जाएगा एसी के। तो यहाँ देखो हो जाएगा एसी के, इसके जगह हो जाएगा एसी के, इसके जगह हो जाएगा एसी के। तो अब जब आप बोलोगे प्रिंट न्यू टेक्स्ट तो आउटपुट आएगा ब्लैक ब्लैक ब्लैक। फिर आपने बोला टेक्स्ट डॉट रिप्लेस यूई की जगह एसी के तो करो, लेकिन दो ऑकरेंसेस में केवल करना। तो पहला ऑकरेंस है ए वाला, इसके जगह आ जाएगा ए सी के यूई के जगह। दूसरा ऑकरेंस मिला यूई, उसके जगह आ जाएगा ए सी के, तो ब्लैक ब्लैक हो गया। तीसरे पे जाके रिप्लेसमेंट नहीं करेगा क्योंकि आपने काउंट बता दिया कि दो ही होना चाहिए। तो ब्लैक ब्लैक, तीसरा आ गया ब्लू। जब आप प्रिंट न्यू टेक्स्ट करोगे तो ये आपका आउटपुट आ जाएगा ब्लैक ब्लैक ब्लू। फिर आपने बोला new text, text dot replace EU के जगह एसी के कर दो, ईयू के जगह ईयू कहीं है ही नहीं तो एसी के आपका रिप्लेस होगा ही नहीं, तो एज इट इज वो स्ट्रिंग आपका प्रिंट हो जाएगा blue blue blue. It means जब आपका ओल्ड सब स्ट्रिंग मैच नहीं करेगा तो एज इट इज आपका स्ट्रिंग प्रिंट हो जाता है, कोई रिप्लेसमेंट नहीं होता है। तो जब आप प्रिंट न्यू टेक्स्ट बोलेंगे तो ब्लू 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 ही आएगा, कोई रिप्लेसमेंट नहीं होगा बिकॉज ये ओल्ड सब स्ट्रिंग मैच नहीं किया। नेक्स्ट होता है स्ट्रिप मेथड। अब इसमें बात करें तो स्ट्रिप जो मेथड है करता क्या है, लीडिंग और ट्रेलिंग के लीडिंग और ट्रेलिंग से कैरेक्टर्स को रिमूव करता है या सब स्ट्रिंग को रिमूव करता है। जैसे कि मान लो सपोज दैट ये आपका एक स्ट्रिंग दिया हुआ है, इसके पहले आपका यहाँ व्हाइट स्पेस है और ये भी आपका व्हाइट स्पेस है, समझना। तो अगर सिंटेक्स होता है इसका स्ट्रिंग डॉट स्ट्रिप और यहाँ सब स्ट्रिंग या कैरेक्टर्स, ठीक है। अगर आपने सब स्ट्रिंग नहीं दिया तो लीडिंग और ट्रेलिंग के व्हाइट स्पेस को हटा देगा, ध्यान रखना, लीडिंग और ट्रेलिंग से व्हाइट स्पेस हटा देगा। अगर आपने कैरेक्टर दिया तो लीडिंग में खोजेगा, कैरेक्टर मिला तो हटा देगा, नहीं मिला तो एज इट इज कोई दिक्कत ही नहीं है, एज इट इज प्रिंट होगा। फिर ट्रेलिंग में खोजेगा, अगर मिला तो ट्रेलिंग से हटा देगा, नहीं मिला तो एज इट इज प्रिंट कर देगा। लेकिन मिडिल से वैल्यू नहीं हटेगी, वैल्यू हटेगी केवल लीडिंग और ट्रेलिंग से। अब when the character of the string in the left mismatches with all the character in the character argument, it stop removing the leading character. वैसे ही सेम राइट में भी मिसमैच हुआ with all the character in the character argument, it stop removing the trailing character. Example से समझते हैं।
जैसे स्ट्रिंग में लिखा हुआ है आई लव माई कंट्री अब यहाँ देखो एक व्हाइट स्पेस है, यहाँ भी एक व्हाइट स्पेस है। मैंने बोला प्रिंट स्ट्रिंग डॉट और स्ट्रिप कर दो, स्ट्रिपिंग करनी है मुझे, लेकिन मैंने कोई सब स्ट्रिंग नहीं दिया है, तो क्या करेगा, व्हाइट स्पेस को रिमूव कर देगा। कोई कैरेक्टर नहीं दिया है तो केवल व्हाइट स्पेस रिमूव होगा। ए व्हाइट स्पेस रिमूव हो गया लीडिंग का, ए ट्रेलिंग का व्हाइट स्पेस रिमूव हो गया, क्योंकि लीडिंग और ट्रेलिंग से ही होगा, मिडिल से कुछ भी नहीं होगा। तो जब इसको मैं प्रिंट किया तो आउटपुट क्या आ जाएगा, I love my country without white spaces. ठीक है, अब मैंने बोला प्रिंट क्या करो, स्ट्रिंग डॉट स्ट्रिप, एक व्हाइट स्पेस और लव। तो यहाँ से इसका मतलब ये हुआ कि white space, then L, then O, then V, then E. Leading में व्हाइट स्पेस मिल जाए या एल मिल जाए, ओ मिल जाए, वी मिल जाए, ई मिल जाए, हटा दो। ट्रेलिंग में व्हाइट स्पेस मिल जाए, एल मिल जाए, ओ मिल जाए, वी मिल जाए, ई मिल जाए, हटा दो। तो लीडिंग में व्हाइट स्पेस मिल गया, हट गया। ट्रेलिंग में व्हाइट स्पेस मिल गया, हट गया। लेकिन ना तो एल मिला लीडिंग में, ना ओ मिला, ना वी मिला, ना ई मिला। ट्रेलिंग में भी ना तो एल मिला, ना ओ मिला, ना वी मिला, ना ई मिला, केवल व्हाइट स्पेस मिला, तो व्हाइट स्पेस रिमूव हो जाएगा और प्रिंट हो जाएगा। तो यहाँ आ गया आई लव माई कंट्री. फिर मैंने बोला print string dot strip P Q, P Q, अब पी क्यू है ही नहीं, तो पूरा का पूरा जो स्ट्रिंग है एज इट इज प्रिंट हो जाएगा along with the white space. देखो ये व्हाइट स्पेस भी आ गया, आई लव माई कंट्री, और इसके बाद भी व्हाइट स्पेस है जो दिख नहीं रहा है। ठीक है, फिर मैंने एक स्ट्रिंग लिया एंड्रॉइड इज ऑसम, मैंने बोला print string dot strip A N, तो लीडिंग और ट्रेलिंग में देखेगा, लीडिंग में तो मिल गया तो हटा दिया, ट्रेलिंग में नहीं मिला तो कोई दिक्कत नहीं है, एज इट इज प्रिंट होगा। तो अब आएगा ड्रॉइड इज ऑसम, देखो ड्रॉइड इज ऑसम। बात करते हैं स्प्लिट मेथड की। अगर हम स्प्लिट मेथड की बात करें तो जो स्प्लिट मेथड हो, होता है वो आपका टोटल दो आर्गुमेंट लेता है, दोनों ही ऑप्शनल है। अगर आप कोई भी आर्गुमेंट नहीं देते हो तो जो स्प्लिटिंग होगी वो व्हाइट स्पेस के बेस पे होगी। जैसे कि देखो A S A S A S, ये आपका पूरा का पूरा स्ट्रिंग है। मैंने कुछ भी नहीं दिया, मैंने बोला स्ट्रिंग डॉट स्प्लिट, तो आउटपुट आएगा ए एस, सिंगल कोट्स में ले लेगा, सीक्वेंस में लेता है, सिंगल कोट्स के सीक्वेंस में, क्योंकि कैरेक्टर्स को फैच कर रहा है, सब स्ट्रिंग को फैच कर रहा है। तो पहला सब स्ट्रिंग क्या फैच होगा, ए एस, ठीक है। दूसरा फैच क्या होगा, ए एस, फिर कॉमा, फिर तीसरा क्या फैच होगा, ए एस, और फिर कॉमा, ठीक है। कॉमा अपने आप इंटरप्रेटर इसको इंक्लूड कर देता है। अगर यहाँ सेपरेटर दोगे, जैसे मैंने दिया कॉमा, तो फिर कॉमा के बेस पे सेपरेट करेगा, ठीक है। मैक्सिमम स्प्लिट भी आपका ऑप्शनल है, अगर आपने बोला कि मुझे एक ही स्प्लिट करना है, एक ही स्प्लिट मतलब फिर क्या करता, एक केवल अगर इस केस के इस केस में बात करें तो केवल ए एस लेता, कॉमा एक को स्प्लिट किया और बाकी A S comma A S, sorry एक कॉमा में नहीं जाता, ये आपका एक ही जगह रहता है, ए स्प्लिट नहीं होता, मतलब ये दोनों आपका स्प्लिट नहीं होता। जैसे अगर अपन बात करें तो सिंपल सी बात हुई कि जैसे आपने कॉमा के बेस पे सेपरेट करने की कोशिश की ना, या कॉमा, तो कॉमा के बेस पे आपका स्ट्रिंग सेपरेट होगा, और मैक्स स्प्लिट ये बताएगा, इसको हम आप आगे एग्जांपल समझेंगे। मैक्स स्प्लिट ये बताएगा कि जैसे मैंने दो दिया तो फिर क्या होगा, केवल स्प्लिटिंग दो ही आपके कहना चाहिए आगे के दो सीक्वेंसेस के लिए होगा, दो ही सब स्ट्रिंग के लिए होगा, बाकी के सब स्ट्रिंग में आपकी स्प्लिटिंग नहीं होगी, दोनों ही ऑप्शनल है। बाय डिफॉल्ट जब आप मैक्स स्प्लिट की वैल्यू नहीं देते हैं तो बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू माइनस वन होती है। इसका मतलब no limits on the number of split. तब आपका पूरा का पूरा स्ट्रिंग चेक होगा, जहां जहां वो सेपरेटर मिल जाएगा उसके बेस पे स्प्लिट कर देगा। ठीक है, एग्जांपल से समझते हैं। जैसे देखिए text equal to Amit is a good boy लिखा हुआ है, मैंने बोला print O one text dot split, तो सबसे पहले यहां से देखो, सबसे पहले स्प्लिट होगा अमित, स्प्लिट होने के बाद कैसे आएगा अमित, सिंगल कोट्स में स्प्लिट हुआ, एज अ स्ट्रिंग लेगा इसको, सब स्ट्रिंग, फिर कॉमा लगा देगा, ये Python का इंटरप्रेटर ऑटोमेटिकली लगा देता है। फिर इज आएगा, इज भी लेगा, फिर कॉमा, फिर ए, फिर कॉमा, फिर गुड, फिर कॉमा, फिर बॉय, और आपका खत्म हो गया, अब कॉमा लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो यहां देखो जब हम बोलेंगे O one dot text split, तो यहां मैंने कोई वैल्यू पास नहीं की, तो व्हाइट व्हाइट स्पेस के बेस पे आपकी स्प्लिटिंग होगी। तो पहला व्हाइट स्पेस मिला तो अमित, अमित फैच हुआ, फिर इज, फिर ए फैच हुआ, फिर गुड फैच हुआ, फिर बॉय, बॉय के बाद आपका कंप्लीट हो गया, और उसके बाद कॉमा लगाते जाता है Python का इंटरप्रेटर। ठीक है, तो यहाँ अगर आप इसका आउटपुट देखेंगे तो ये आपका आउटपुट आ रहा है ओ वन का ए वाला। तो देखो अमित कॉमा, फिर इज, फिर कॉमा, फिर ए, फिर गुड, फिर बॉय। अब अगर अपन बात करें तो मैंने बोला Amit is a good boy, लेकिन अब मैंने कॉमा लगा दिया, वहां देखो व्हाइट स्पेस था या कॉमा लगा दिया, तो मैंने बोला अब O2 में वर्ड डॉट स्प्लिट कॉमा से सेपरेट करो, अब कॉमा से सेपरेट करेगा, तो पहला क्या आएगा अमित, ठीक है, और यहाँ अमित आया और अमित सिंगल कोट्स में फैच हुआ और कॉमा लग गया। इस कॉमा के चलते नहीं लग रहा है, वो तो Python का इंटरप्रेटर ऑटोमेटिकली स्प्लिटिंग के बाद लगा देता है। फिर देखो इज, फिर कॉमा लग जाएगा सिंगल कोट्स के बाद, फिर ए, फिर कॉमा, फिर गुड, फिर कॉमा, फिर बॉय। ठीक है, फिर मैंने क्या किया, अगला दिया word equal to Amit colon is a colon good colon boy, अब कोलन लगा दिया, तो कोलन के बेस पे सेपरेट करूंगा, तो O three dot word dot split, तो पहले अमित फैच होगा, फिर इज, फिर ए, फिर गुड, फिर बॉय। तो ओ थ्री में भी देखो स्प्लिटिंग हो गई।
फिर अब मैंने बोला Amit is a good boy, fourth की बात करते हैं। तो अब मैंने बोला, मैंने बोला Amit colon is colon a colon good colon boy, ठीक है। अब स्प्लिटिंग कोलन के बेस पे होनी चाहिए, लेकिन मैंने कॉमा लगाया तो स्प्लिटिंग नहीं होगी। नहीं होगी तो देखो कैसा आउटपुट आ रहा है, simple Amit is a good boy, single quotes के अंदर, केवल एक ही सिंगल कोट्स के अंदर। आप देखो कोई चेंजेस नहीं हुए, ठीक है, स्प्लिटिंग नहीं हुई, ठीक है। अब उसके बाद मैंने लिखा word equal to Amit comma is comma a comma good comma boy, comma से सेपरेट करना है, लेकिन काउंट कितना कर दिया, जीरो, मतलब कोई स्प्लिटिंग नहीं करनी, स्प्लिटिंग नहीं करनी है, जीरो दे दिया मतलब स्प्लिटिंग नहीं होगी, ठीक है। तो देखो अब मैंने काउंट बता दिया ना, तो उतनी ही स्प्लिटिंग, मतलब जीरो मतलब कोई स्प्लिटिंग नहीं। तो फिर से रिजल्ट जो फाइव का आएगा, simple Amit is a good boy. अब मैंने यहां दिया फोर, सपोज that मैं केवल अगर थ्री देता, इस केस में केवल थ्री देता तो क्या होता, तो अमित फैच होता, कॉमा इज फैच होता, कॉमा फिर ए फैच होता, कॉमा, बस तीन फैच होते, अमित इज और ए, और एक गुड और बॉय एक जगह ऐसे रहते हैं, गुड बॉय, ठीक है, ए एक जगह, मतलब ये स्प्लिट नहीं होते, ये तीनों स्प्लिट होते हैं, आपको दिखता कि सिंगल कोट्स में सब अलग अलग आए और स्प्लिट हुए। तो अगर मैंने फोर बोला तो केवल अमित स्प्लिट होगा, फिर इज स्प्लिट होगा, फिर ए स्प्लिट होगा, फिर गुड, बॉय स्प्लिट नहीं होगा। तो देखो अमित आ गया, इज आ गया, ए आ गया, गुड आ गया, बॉय स्प्लिट नहीं हुआ है। आप देख सकते हो रिजल्ट से, अगर स्प्लिट हुआ होता तो कुछ ऐसा होता, सबके साथ एक एक स्पेस टाइप का दिखता है। यहाँ देखो स्टार्टिंग में एक स्पेस दिख रहा है, जगह यहाँ स्प्लिटिंग हुई है, लेकिन ये स्प्लिटिंग नहीं हुई है। अगर आप देखो तो इसकी स्प्लिटिंग नहीं हुई है, आप इसको देख भी सकते हो, थ्री कर दोगे तो स्प्लिटिंग नहीं दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ आपको स्प्लिटिंग नहीं दिखेगी, ठीक है। तो ये स्प्लिट नहीं हुआ, केवल चार तक ही स्प्लिट हुआ। अब जब आप यहाँ वन बोल रहे हो तो देखो वन से आपको अच्छे से क्लियर होगा, तो कॉमा से सेपरेट करना है, लेकिन केवल एक, मतलब एक मतलब अमित। तो देखो अमित सिंगल कोट्स में फैच हुआ और कॉमा लग गया। इज से लेकर पूरे तक, बाकी में इज से लेकर पूरे तक को एक ही सिंगल कोट्स के अंदर रखा है। देखो इसको स्प्लिटिंग नहीं की, करता तो क्या करता, इज को अलग से लेता, फिर ए को अलग से लेता, गुड को अलग से लेता, बॉय को अलग से लेता। ज्वाइन की बात करता है। ज्वाइन जो मेथड होता है वो इटरेबल सीक्वेंस पे काम करता है। इटरेबल सीक्वेंस का मतलब, जैसे मैंने बोला डबल कोट्स में आशुतोष, तो समझो ज्वाइन दो चीजें लेता है, एक होता है सेपरेटर, किससे आप सेपरेट करना चाहते हो, और दूसरा एक काम जिस पे करेगा वो इटरेबल होना चाहिए। इटरेबल कैसे है देखो, इटरेबल इसलिए है कि अगर आपने डबल कोट्स में लिख दिया तो ए फैच होगा, फिर एस फैच होगा, फिर देन एच फैच होगा, you fetch होगा, D O S H, T O S H, क्योंकि ये जीरो इंडेक्स पे है, फिर वन पे है, टू पे है, थ्री पे है, फोर पे है, फाइव पे है, सिक्स पे और सेवन पे है। तो ज्वाइन पहले आप किस पे लगाते हो, जो कि आपका इटरेबल सीक्वेंस हो। तो स्ट्रिंग इटरेबल है तो लग जाएगा। आपका लिस्ट भी आपका कैसा होता है, इटरेबल होता है। जैसे आपने लिखा ना one comma two comma three, ये भी आपका इटरेबल होता है तो इस पे भी लग जाएगा। फिर आप टपल की बात करते हो, टपल भी आपका इटरेबल होता है, वन टू थ्री, ये भी इटरेबल है, इस पे भी लग जाएगा, डिक्शनरी पे भी लग जाएगा, ठीक है। तो इन पे आप ज्वाइन लगा सकते हो। सिंटेक्स क्या होता है, सिंटेक्स की बात करें तो सिंपल आप लिखते हैं स्ट्रिंग डॉट ज्वाइन और इटरेबल। इटरेबल सीक्वेंस मतलब आपका simple list, tuple, string, dictionary या सेट की बात आप करते हो, ठीक है। करते क्या हो, आप बताते हो कि आपने एक सेपरेटर लिया हुआ है, उस सेपरेटर के बेस पे एलिमेंट को ज्वाइन करने का काम करते हो, ठीक है। तो जो ज्वाइन मेथड होता है, return a string created by joining the element of an iterable by string separator. अगर नॉन स्ट्रिंग वैल्यू मिलती है तो टाइप एरर एक्सेप्शन जनरेट करता है। एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे आपने बोला S one equal to one two three, separator आपने दिया कोलन, तो आपने बोला separator S E P dot join S one. अभी तो इटरेबल सीक्वेंस है, पहला सीक्वेंस क्या फैच होगा वन, फिर आपने क्या बोल दिया सेपरेटर और ज्वाइन, ज्वाइन के साथ आपको सेपरेटर क्या लगाना है कोलन, तो देखो कोलन आ गया। फिर इससे फैच क्या होगा टू, फिर कोलन आ जाएगा और लास्ट वैल्यू क्या फैच हुई थ्री, इसके बाद तो कोई वैल्यू ही नहीं आएगी तो सेपरेटर नहीं लगेगा। अब हमने बोला num list equal to one two three four, ये लिस्ट है, सेपरेटर आपने लगाया कॉमा। अब आपने बोला print separator dot join num list, तो पहले यहाँ से फैच होगा वन, सेपरेटर लगेगा कॉमा, फिर फैच होगा टू, सेपरेटर लगेगा कॉमा, फिर थ्री कॉमा, फिर फोर लास्ट वैल्यू, ऐसे, ठीक है। तो फिर आपने क्या किया, फिर से आपने टपल में सेम काम किया, तो पहले वन फैच होगा और सेपरेटर ज्वाइन, तो कॉमा ही है सेपरेटर, तो वन के बाद कॉमा, फिर टू के बाद कॉमा, फिर थ्री के बाद कॉमा, फोर के बाद कॉमा। अब यहाँ देखो ये इंटरेस्टिंग सा है, S one equal to A B C और S two equal to one two three. अब आपने बोला print S one dot join S two, as it is print हो गया। करना क्या चाहते हो, S one dot join S two, S one क्या हो गया सेपरेटर हो गया, और ज्वाइन किससे करना चाहते हो एस टू से, तो पहले आएगा वन, वन फैच हुआ और सेपरेटर क्या है एस वन, तो वन के बाद आ जाएगा ए बी सी, तो देखो आ गया वन के बाद ए बी सी। फिर उसके बाद आपका यहाँ से टू फैच हुआ, टू के बाद आ गया एबीसी, फिर थ्री फैच हुआ, फिर कोई वैल्यू है ही नहीं तो सेपरेटर नहीं आएगा। इसी को अपोजिट कर दूं मैं S two dot join S one, ये वाला, तो अब यहाँ सेपरेटर हो गया एस टू, और किससे ज्वाइन किससे करना, एस वन से, तो ए बी सी, तो ए फैच होगा, सेपरेटर है वन टू थ्री, उसके बाद वन टू थ्री आ जाएगा। Then B fetch होगा, बी के बाद आपका वन टू थ्री, फिर सी फैच होगा, उसके बाद कोई वैल्यू नहीं है। ऐसे ज्वाइन ऑपरेशन काम करता है।